दोस्तों, ऐतिहासिक मैच में जीत के बाद कप्तान रोहित को गले लगाकर रोने लगे Virat Kohli. तो क्या है खबर की पूरी जानकारी बताने वाले हैं इस वीडियो में। अगर आप भी हैं भारतीय टीम के फैन तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारतीय टीम इस समय वेस्टइंडीज के खिलाफ तीन मैचों की वनडे श्रृंखला खेल रही है। उसका पहला मुकाबला आज यानी कि छह फरवरी को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम में भारतीय समय अनुसार डेढ़ बजे से शुरू हुआ। इस मुकाबले में जो भारतीय टीम ने शुरुआत की वो काफी कमाल की थी। दरअसल भारतीय टीम ने पहले टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करने का फैसला लिया और उसका फैसला बिल्कुल ही सही साबित किया। यहां पर काफी सारे गेंदबाज जैसे कि वाशिंगटन सुंदर और युजवेंद्र चहल, साथ ही साथ मोहम्मद सिराज और प्रसिद्ध कृष्णा ने, क्योंकि शुरुआत के विकेट्स उनके जल्दी जल्दी गिरा दिए भारतीय टीम के गेंदबाजों ने। दरअसल पहला विकेट वेस्टइंडीज का तेरह पर गिरा, उसके बाद उनका आठवां विकेट आते आते यहाँ पर सातवां विकेट आते आते उन्यासी रन पर सात विकेट हो गए थे, जिसकी वजह से भारतीय टीम पूरी तरह से इस मुकाबले में लीड कर रही थी। लेकिन दोस्तों फिर दोस्तों काफी कुछ इधर उधर करने के बाद वेस्टइंडीज ने एक सौ छिहत्तर रन बना लिया, क्योंकि दोस्तों वहां पर फैबियन एलन ने एक अच्छी पारी खेली और जेसन होल्डर ने सत्तावन रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली, जिसके बाद यहां पर वेस्टइंडीज का स्कोर एक सौ छिहत्तर पहुंच गया। उसके बाद भारतीय टीम को यहां पर चेज करने थे एक सौ सतहत्तर। भारतीय टीम ने इस मुकाबले में आसानी से छह विकेट पर जीत हासिल कर दी। Rohit Sharma कप्तान ने इक्यावन गेंदों में साठ रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली। उसके बाद ईशान किशन ने भी अच्छी बल्लेबाजी की। फिर अंत में दीपक हुड्डा और सूर्य कुमार यादव के चौंतीस और छब्बीस रनों की बदौलत भारतीय टीम ने वेस्टइंडीज को आसानी से छह विकेट से हरा दिया। इस हार के बाद यहां पर एक तरफ जब वेस्टइंडीज की टीम नाखुश थी, वहीं गले लगाकर दोस्तों रोने लगे, रोहित को गले लगाकर Virat Kohli रोने लगे, जो कि एक बहुत ही इमोशनल मोमेंट था, क्योंकि Virat Kohli के लिए काफी बड़ी जीत थी। भारतीय टीम बहुत ज्यादा क्रूशियल मोमेंट्स में फंस गई थी। ऐसे में Rohit Sharma के गले लगा के रोने से यह कंफर्म हो गया कि Virat Kohli काफी ज्यादा खुश हैं इस जीत से। Rohit Sharma की पहली जीत है बतौर फुल टाइम कैप्टन, ऐसे में उनके लिए भी काफी कुछ सही हो गया है अब जीत के बाद। आपके हिसाब से क्या विराट के इस मोमेंट से काफी कुछ फर्क पड़ेगा? हमें अपनी राय नीचे comment में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।